Hello friends, welcome to Swami Vivekanand Institute. Myself Aditi and I am a UGC NET Home Science faculty. So today in this session we are going to talk about jute. इससे पहले हमने कुछ ऐसे मैन्युफैक्चर नेचुरल फाइबर्स के बारे में पढ़ा था, उनकी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में पढ़ा था। Now we are going to talk about the jute. तो जब भी हम जूट की बात करते हैं, जूट नेचुरल फाइबर्स के बारे में डिस्कस करते हैं, तो jute as we all know it is environment friendly, जो कि इन्वायरमेंट को ज़्यादा हार्म नहीं करता। तो जूट जो है अब यहाँ पर कैसे मैन्युफैक्चर होता है, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे जूट के बारे में, wool के बारे में, कैसे इनकी कल्टीवेशन, कैसे इनको मैन्युफैक्चर किया जाता है। तो फर्स्ट प्रोसेस है जूट। इसमें हम जूट में क्या करते हैं, जूट को बनाने के लिए सबसे पहले सिलेक्शन करी जाती है। अब यहाँ पर जूट जो है वो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में ग्रो किया जाता है, तो इनकी जो प्रॉपर्टीज है, स्ट्रेंथ, कलर, फाइननेस, इनकी भी क्या होता है, अलग-अलग वेरी करता है, क्योंकि जूट को अलग-अलग एरियाज में क्या करा जाता है, ग्रो किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे क्या किया जाता है, जब हमने सिलेक्शन कर ली, सिलेक्शन या फिर बैचिंग प्रोसेस, इस बैचिंग प्रोसेस में हम क्या करते हैं, फाइबर्स जो निकलते हैं जूट के उनको ब्लेंड किया जाता है, ब्लेंड करते हैं ताकि उसकी जो स्ट्रेंथ है वो इम्प्रूव हो जाए। तो यहाँ पर जूट के फाइबर्स को फर्दर ब्लेंड किया जाता है। जूट के फाइबर जब यहाँ आपने सिलेक्ट कर लिए, उनकी बैचिंग कर ली, उसके बाद यहाँ पर जूट के फाइबर्स को सॉफ्ट बनाया जाता है, क्योंकि उनका टेक्सचर आपने भी देखा होगा थोड़ा हार्ड होता है फाइबर्स का, तो इसलिए उनको यहाँ पर सॉफ्ट बनाया जाता है विद एन एमल्शन, जिसमें ऑयल और वाटर का यूज़ किया जाता है सॉफ्ट बनाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे कुछ रोलर्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं स्पाइरल फ्लूटेड रोलर्स, जिसमें हम यहाँ पे जूट के फाइबर्स को सॉफ्ट बनाते हैं। इस, इस प्रोसेस से क्या होता है, यहाँ पे जो फाइबर्स है वो सॉफ्ट हो जाते हैं और जो भी उसमें आपके पास, अ, ज-, अ, बा-, मतलब वुडी पोर्शन जो रहता है वो भी रिमूव हो जाता है, क्योंकि जब हम रोलर पे फाइबर्स को मूव कराते हैं तो वहाँ पे जो अनवांटेड मटेरियल होगा, जो अनवांटेड वुडी पार्ट होगा, वो भी सेपरेट हो जाता है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सॉफ्टनिंग, जिसमें जूट के फाइबर्स को सॉफ्ट किया जाता है उनकी अपीयरेंस को एनहांस करने के लिए, उनकी सरफेस को स्मूथ बनाने के लिए। और यहाँ पर जो यहाँ पे फ-, वेस्ट मटेरियल आता है, जो आपका वुडी मटेरियल आता है, उसको सेपरेट आउट कर लिया जाता है in the process of softening. अब सॉफ्टनिंग के बाद यहाँ पे अगेन कार्डिंग करी जाती है। कार्डिंग के बारे में हमने बहुत बार डिस्कस कर लिया है। कार्डिंग प्रोसेस में फाइबर्स को फर्दर स्ट्रेट किया जाता है, फाइबर्स को स्ट्रेट करते हैं कार्डिंग मशीन में, जिसमें डल अपीयरेंस यहाँ पर आता है। उसके बाद हम कार्डिंग के बाद एडिशनल स्टेप परफॉर्म करते हैं कॉम्बिंग, जिसमें फाइबर्स को और ज़्यादा कॉम्ब कर लिया जाता है, फाइबर्स को फर्दर स्ट्रेट कर लिया जाता है to obtain a good appearance and surface. Next process after combing, उसके बाद ड्राइंग प्रोसेस होती है, जिसमें शीट में कन्वर्ट कर लिया जाता है ड्राइंग मशीन में, जिसमें यहाँ पर जो स्लीवर मिलता है, जो स्लीवर मिलता है वहाँ पर उसमें से एक पेंसिल लाइक थिन फाइबर्स हम निकाल लिए जाते हैं। उन थिन फाइबर्स को फर्दर रोविंग करी जाती है। रोविंग मशीन पे हम रोविंग करते हैं, जो हम, हमने बहुत बार डिस्कस कर लिया है, स्पिनिंग में भी डिस्कस किया है, cotton की मैन्युफैक्चरिंग में भी डिस्कस किया है। देन रोविंग के बाद प्रोसेस होती है स्पिनिंग, जिसमें फर्दर यार्न्स को स्पिन करके उसमें उनको ट्विस्ट करके फाइबर्स को यार्न मिल जाते हैं। तो ये प्रोसेस होता है स्पिनिंग प्रोसेस। जूट को सबसे पहले सिलेक्ट करते हैं, सॉफ्टनिंग करते हैं, कार्डिंग करते हैं, ड्राइंग करते हैं, रोविंग करते हैं, देन स्पिनिंग करते हैं। इसमें ऐसी कोई प्रोसेस याद है नहीं जो कि आपको याद करने के लिए वही सारे स्टेप्स बार-बार रिपीट हो रखे हैं, तो इसलिए इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है जूट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वही सारे स्टेप्स को बार-बार रिपीट किया हुआ है। अब कुछ प्रॉपर्टीज हैं जहां से क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन क्या आता है कि गोल्डन फाइबर किसको बोला जाता है? गोल्डन फाइबर बोला जाता है जूट को, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर जो जूट का फाइबर होता है वो गोल्डन और शाइनिंग अपीयरेंस का आता है, मतलब गोल्डन शाइन आता है, इसलिए जूट को बोलते हैं गोल्डन फाइबर। ये क्वेश्चन पहले भी आया है कि गोल्डन फाइबर किसको बोला जाता है, जूट को बोला जाता है। सेकंड, जूट क्या है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, मतलब 100% बायोडिग्रेडेबल और रिसाइकेबल है और इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, तो ये सबसे मेन प्रॉपर्टी है जूट की। प्रॉपर्टीज के बारे में क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा मटेरियल, कौन सा आपका जो नेचुरल फाइबर है वो इको फ्रेंडली है और बायोडिग्रेडेबल है, या जिसको हम गोल्डन फाइबर बोलते हैं, दैट इज जूट। उसके बाद यहाँ पर जूट जो है उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ अच्छी होती है, एक्सटेंडिबिलिटी कम होती है, इलोंगेशन क्या है उसकी कम होती है, ब्रीथेबिलिटी अच्छी होती है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज है जूट की। अब यहाँ पर आपने देखा होगा जूट का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किसमें किया जाता है, जब भी हम पैकेजिंग कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे जो सैक होती है, बोरी जो होती है जिसमें आप सीरियल्स ग्रेन को स्टोर करके रखते हो, वो जनरली जूट से बनी हुई होती है। क्यों? वहाँ पे जो स्ट्रेंथ होती है जूट की वो क्या होती है, ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो बाहर निकल के उसमें से कोई भी प्रोडक्ट नहीं आता। तो इसलिए जनरली जूट जो है उसका इलोंगेशन कैसा है, लो है, बट उसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो कैसी है, ज़्यादा है। टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या होती है कि किसी भी फाइबर को आप कितना स्ट्रेच कर सकते हो अंडर फोर्स और वो ब्रेक ना करे, तो वो होती है उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ। मतलब किसी भी फाइबर को इलोंगेट करने के बाद वो कितना इलोंगेट हो सकता है और उसमें कोई वो फिर वियर टीयर ना हो, उसमें कितना वो स्ट्रेच हो सकता है, that is determined by measuring its tensile strength. तो ये होता है प्रॉपर्टीज जिसमें जूट जो है वो हंड्रेड परसेंट बायोडिग्रेडेबल है, नेचुरल फाइबर है, अच्छे से उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ हाई है और साथ ही साथ इसको हम क्या बोलते हैं, गोल्डन फाइबर भी बोलते हैं। Next is uses of jute. Jute के यूज कहाँ होते हैं? सैक बनाने में, ठीक है, सैक बनाने में आपने जूट्स देखा होगा, कर्टेन्स, चेयर के covers, carpets, area rugs, hessian clothes, ये सारे बनाने में जूट का यूज किया जाता है। अब जो ये हेसियन है ये क्या होता है? ये होता है आपका जूट से बना हुआ होता है। इसमें आपके पास एक एपरल टाइप होता है जो कि जूट से बना हुआ होता है। इसमें जो कारपेट है हो गया, कैनवस हो गया, ये सारे जनरली जूट से बनाए जाते हैं। जूट के साथ यहाँ पे दो एक ऐसे सेलुलो सेल्यूलोजिक फाइबर है जिसको हम बोलते हैं रेमी और हेम्प। जो ये रेमी और हेम्प है ये मेन सेल्यूलोजिक फाइबर है। इनका भी क्वेश्चन जनरली एग्जाम में देखने को मिलता है कि दो ऐसे कौन से और सेल्यूलो सेल्यूलोजिक फाइबर है other than cotton, linen and jute. तो वहां पे क्या होएगा, कौन से ऐसे दो है, वो है आपके पास रेमी एंड हेम्प। जो ये रेमी और हेम्प है ये क्या है? रेमी जो है ये होता है बास्ट फाइबर, मतलब ये कहाँ से मिलता है, स्टेम से हमें देखने, स्टेम से इसको निकाला जाता है। अब रेमी जो है ये भी क्वेश्चन आता है कि जो रेमी है सेल्यूलोजिक फाइबर, उसको हम चाइना गोस क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका जो ओरिजिनेट हुआ था ये कहाँ से हुआ था, चाइना से हुआ था। इसको मेनली चाइना में कल्टीवेट किया जाता है, किसको, रेमी को, इसलिए इसको हम चाइना गोस भी बोलते हैं, क्योंकि इसका जो कल्टीवेशन हुआ था वो कहाँ से हुआ था, चाइना से सबसे पहले हुआ था, तो इसको हमने बोला चाइना गोस। जो रेमी है उसमें क्या होता है, काफी बारी हैवी और कोर्स स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। तो रेमी जनरली क्या है, बास्ट फाइबर और दूसरा एक सेलुलोजिक फाइबर। नेक्स्ट जो है हेम्प, जो ये हेम्प है इसको हम जनरली ग्रो करते हैं जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो ज्यादा रहता है या फिर हॉट कंडीशन में या वार्म कंडीशन में इस हेम्प को ग्रो किया जाता है। हेम्प जो है, अब जो हेम्प है वो क्या है, लिनन और जूट से स्ट्रोंग है, इसलिए इसको रोप बनाने में, केबल्स बनाने में, कारपेट और कैनवस बनाने में यूज किया जाता है। और ये इसमें रोटन भी नहीं होता, पानी में जब आप इसको डिप करके रखते हो तो वहाँ पे फर्मेंटेशन प्रोसेस नहीं होती। तो ये होता है आपके पास बास्ट और हेम्प। जो बास्ट है वो एक स्टेम स्टेम fibre है, स्टेम में से निकाला जाता है, जिसको हम चाइना गोस भी बोलते हैं क्योंकि इसको चाइना में फर्स्ट कल्टीवेट किया हुआ था। दूसरा जो है वो हेम्प है जो कि वार्म कंडीशन में या हॉट टेम्परेचर में ग्रो किया जाता है, स्ट्रोंग होता है देन लिनन एंड जूट। इसलिए यहाँ पर जो रोप है, रस्सी है, उसमें हाई स्ट्रेंथ होती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ अच्छी होती है, इसलिए वहाँ पे हेम्प का यूज किया जाता है। नेक्स्ट जो है वो है wool. अब हमने जूट के बारे में डिस्कस किया, now we are going to discuss about wool. Wool क्या है? एक नेचुरल fibre है जो कि किस, कौन सा प्रोटीन होता है wool में? केराटिन fibres होता है। उसका जब हमने माइक्रोस्कोपिक टेस्ट किया था, जब हमने माइक्रोस्कोपिक टेस्ट के बारे में पढ़ा था, माइक्रोस्कोपिक टेस्ट आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज होता है, fibres की आइडेंटिफिकेशन के लिए। तो माइक्रोस्कोपिक में हमने क्या किया था, उन fibres को अंडर माइक्रोस्कोप रख के देखा था, तो उसमें जो उनका अपीयरेंस था वो कैसा था, तो जो wool का अपीयरेंस था वो कैसा दिख रहा था, उसमें क्या थे, क्रिम्प्स, जो क्रिम्पिंग क्रिम्प्स पड़े हुए थे उसमें और स्केल्स नजर आ रहे थे wool में। तो ये जो आता है वो किसकी वजह से आता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं केराटिन प्रोटीन। नाउ यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग है wool की वो किस प्रकार से होती है। फर्स्ट जो स्टेप होता है वो होता है शियरिंग, जिसमें हम क्या करते हैं, शीप में से शीप में से फ्लीस को रिमूव किया जाता है। फ्लीस क्या होते हैं, हेयर या फिर उनके फर। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले प्रोसेस होती है शियरिंग, जिसमें क्लिपर्स की हेल्प से, हैंड क्लिपर्स लो या फिर मशीन लो, इनसे यहाँ पर हेयर्स और फर्स को रिमूव किया जाता है। क्लिपर्स जो होते हैं वो एक सीजर टाइप मशीन होती है, या फिर आप हैंड क्लिपर्स भी यूज कर सकते हो, जिसमें फर और हेयर को रिमूव या फिर कट किया जाता है। नेक्स्ट, जब शेयरिंग के बाद हम क्या करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं। जो fibres निकल के आते हैं उनको पैक किया जाता है बैग्स और बेल्स में, जिसमें हम बेलिंग प्रोसेस करते हैं। उसके बाद जो आपके पास न्यूली शियर्ड फ्लीस है, जो मतलब शेयर करने के बाद, जो कट करने के बाद जो fibres मिलते हैं उनको हम बोलते हैं ग्रीस wool. उनको हम क्या बोलते हैं, ग्रीस wool बोलते हैं। अब जब हम ग्रीस wool को वॉश करते हैं, वॉश क्यों कर रहे हैं, टू रिमूव द इम्प्योरिटीज। तो जब हम ग्रीस wool को वॉश करते हैं, ग्रीस wool को वॉश करने के बाद उसका ओरिजिनल वेट जो है वो 20 से 80% लूज हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है, जब ग्रीस wool को वॉश करते हैं तो वहाँ पे 20 टू 80% उसका वेट लूज हो जाता है। अब जो ग्रीस आता है उसको हम बोलते हैं योक। अब जो ये योक है ये जनरली फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में यूज होता है to form the lanolin compounds. मतलब यहाँ पर कुछ आपकी दवाइयाँ बनती हैं जिसमें लैनोलिन प्रेजेंट होता है, जो कि कहाँ से मिलता है, wool से मिलता है। तो फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, यहाँ पर fibre, इनके जो फर है, जो फ्लीस है, उनको रिमूव किया। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर प्रिपरेशन करते हैं, जिसमें जो fibres हैं उनको पैक करते हैं। Fibres को पैक करने के बाद बेल्स में बना, बेल्स में उनको पैक कर लिया जाता है। Then यहाँ पे जो नई शियर्ड फ्लीस आती है, जो ये फ्लीसेस को हमने रिमूव किया था, जो ये नई फ्लीस आई, इसको हम बोलते हैं ग्रीस wool. इस ग्रीस, इस ग्रीस wool को जब वॉश करते हैं तो उसमें जो है वो वेट वो रिड्यूस हो जाता है। वेट रिड्यूस होने के बाद उसको हम बोलते हैं ग्रीस को योक, जो कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज होता है generally to make the lanolin compounds. Now इसके बाद हमने क्या करा, फा-, जो फ-, fibres निकल कर आ गए। अब जो fibres निकल के आए उसमें हम करते हैं ग्रेडिंग और सॉर्टिंग, मतलब छांटते हैं ऑन the basis, उन fibres को सेपरेट करते हैं on the basis of type, length, fineness, elasticity and strength. छोटे और बड़े fibres को सेपरेट कर लिया जाता है in the process of grading and sorting. ना सॉर्टिंग। Now scoring. Scoring में हम क्या करते हैं, जितना भी wool में जैसे मान लो ऑयल आ गया या ग्रीस आ गया, उसको हम रिमूव करते हैं with the help of alkaline solution. मतलब एक जनरली ये भी एक क्लीनिंग प्रोसेस है जिसमें रो वूल्स को जनरली वॉश किया जाता है in, in order to obtain the surface, high appearance surface. और यहाँ पर हम एल्कलाइन सॉल्यूशन का यूज करते हैं जिसमें हम सोप यूज कर सकते हैं, सोडा ऐश यूज कर सकते हैं। और स्कोरिंग में जितना भी इम्प्योरिटीज है, ऑयल है, वैक्स है, जितना भी इम्प्योरिटीज है वो सभी रिमूव कर लिया जाता है। So this is the process of scoring जिसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट जो स्टेप होता है वो होता है कार्बोनाइजिंग एंड नेफ्थलेशन। ये भी हमने पहले डिस्कस किया हुआ है। कार्बोनाइजिंग में ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम सल्फ्यूरिक एसिड के साथ fibres को ट्रीट करते हैं। ये सल्फ्यूरिक एसिड की जब हम ट्रीट करते हैं fibres को, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कार्बोनाइजिंग। और जो wool मिलता है एंड में उसको हम बोलते हैं एक्सट्रैक्ट। तो कार्बोनाइजिंग में जनरली हमने fibres को सल्फ्यूरिक एसिड से ट्रीट किया ताकि उसमें से जो ग्रीस डर्ट है वो सभी रिमूव हो जाए। उसके बाद नेफ्थलेशन प्रोसेस में क्या करते हैं, हम नेफ्थलीन बोल का यूज करते हैं, फर्दर उसको और क्लीन बनाते हैं fibres को, जिससे जितना fibre अच्छा होगा उतना क्या होगा, जब हम डाइंग करेंगे लास्ट में फिनिशिंग एजेंट लगाएंगे, उतना ही फैब्रिक की जो फैब्रिक बन के आएगा उसकी स्ट्रेंथ क्या होएगी, इम्प्रूव होएगी। तो नेफ्थलेशन प्रोसेस में फर्दर ग्रीस और डर्ट को रिमूव किया जाता है नेफ्थलीन बॉल्स का यूज करके। So this is the process of carbonizing and naphthalation. Now sixth step जो होता है वो होता है गार्नेटिंग। गार्नेटिंग में क्या होता है, जो रिसाइकल्ड wool fibres है उनको सेपरेट कर लिया जाता है by the help of picking and shredding process. मतलब जो रिसाइकल्ड wool fibres आए थे उनको हम क्या करते हैं, सेपरेट कर लेते हैं by the process of picking and shedding process. Last step जो होता है वो होता है ड्राइंग, जिसमें wool को हम एब्सोल्युटली कंप्लीटली ड्राई नहीं करते, बट उसमें जो 12 टू 16% मॉइस्चर जो है वो बच जाता है wool के केस में, ताकि आपको उसको हैंडल करने में इजी हो। तो इस, इस तरह से हम करते हैं wool की मैन्युफैक्चरिंग। लास्ट में हम कर रहे हैं ऑयल और डाइंग, जिसमें ऑयल के साथ ट्रीट किया जाता है, जैसे vegetable oil, mineral oils, then wool को यहाँ पे डाई किया जाता है, जिसमें कलर्स ऐड करे जाते हैं, मतलब डाई यूज करी जाती है। उसके बाद अगेन वही सेम प्रोसेस, कार्डिंग, फाइबर्स को स्ट्रेट करना, देन जेलिंग। अच्छा, कार्डिंग में एक चीज और थी, फाइबर्स को स्ट्रेट कर रहे थे, फाइबर्स को स्ट्रेट करने के साथ उसमें क्या रिमूव होती है, इम्प्योरिटीज भी रिमूव हो जाती है in the process of carding. Gelling में हम क्या करते हैं, शॉर्ट फाइबर्स को सेपरेट कर लेते हैं, निकाल देते हैं। जो स्टेपल फाइबर्स होते हैं जिनका कोई काम नहीं होता उनको सेपरेट कर लिया जाता है in the process of gelling. फिर वही कोम्बिंग प्रोसेस आ गया जिसमें फर्दर फाइबर्स को स्ट्रेट कर लिया जाता है टू इम्प्रूव द सरफेस, उसकी अपीयरेंस को इम्प्रूव करने के लिए। देन ड्राइंग प्रोसेस होती है जिसमें फर्दर वही शीट्स में कन्वर्ट कर लिया जाता है, फाइबर्स को ट्विस्ट करते हैं और स्लीवर बनाते हैं। फिर उसमें रोविंग और स्पिनिंग में क्या करते हैं, फर्दर वही प्रोसेस जिसमें फाइबर्स को एक थिन लाइक फाइबर में सेपरेट कर लिया जाता है, उसको स्पिन किया जाता है। स्पिनिंग प्रोसेस में क्या है, फिर जो फाइबर्स मिलते हैं उनको ट्विस्ट कर लिया जाता है in order to form the yarns. तो this is the process of making the wool. Now जो प्रॉपर्टीज है wool की वो क्या है, फर्स्ट प्रॉपर्टी है स्ट्रेंथ। यहाँ पर जो wool है वो silk से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और wool को जब वेट, जब wool वेट होता है तो उसमें कितने परसेंट उसकी स्ट्रेंथ लूज हो जाती है, 25%। मतलब अगर ड्राई कंडीशन में wool कैसा रहता है, स्ट्रॉन्ग रहता है। तो जितने ज़्यादा wool में फाइबर्स होंगे उतने ज़्यादा उसकी स्ट्रेंथ होगी। रेजिलेंसी कैसी होती है, हाईली रेजिलेंट, मतलब अपनी वो ओरिजिनल शेप पे आ जाता है। wool को जब आप स्ट्रेच करते हो तो वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाए, आ जाता है, लेकिन उसमें क्या है, रिंकल्स पड़ जाते हैं, तो ये रिंकल रेजिस्टेंट नहीं होता। स्ट्रेच एबिलिटी में क्या है, ये हाईली इलास्टिक होता है। श्रिंक एबिलिटी में क्या है, यहाँ पे अगर आप मॉइस्चर में डाल रहे हो wool को तो वहाँ पे श्रिंकेज होने के चांस क्या है, ज़्यादा है। बट अगर यहाँ पे मॉइस्चर नहीं है तो wool है वो श्रिंक नहीं होगा। लेकिन मॉइस्चर के केस में क्या होगा, अगर आपने बहुत टाइम तक उसको मॉइस्चर में रखा तो वहाँ पे श्रिंकेज हो सकती है। हीट कंडक्टिविटी क्या है, पुअर कंडक्टर है। हीट का मतलब हीट को एब्जॉर्ब नहीं करता, लेकिन यहाँ पर क्या है, क्योंकि लो हीट का कोई इफेक्ट नहीं होता, लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग हीटिंग करते हो तो वहाँ पे फाइबर्स वीक हो जाते हैं और कलर को ख़त्म कर देते हैं। फेल्टिंग इसमें एक प्रोसेस होता है। फेल्टिंग में क्या होता है, जब भी हम wool को या तो हम ज़्यादा हीट दे देते हैं, या फिर मॉइस्चर ज़्यादा आ जाता है, या फिर हम प्रेशर, या फिर जो भी आप स्ट्रेस दे रहे हो, स्ट्रेस मतलब हाई कंडीशन आप प्रोवाइड कर रहे हो, या तो एक्सेसिव हीट कर रहे हो, एक्सेस में मॉइस्चर जा रहा है wool में, या प्रेशर अप्लाई हो रहा है, स्ट्रेस अप्लाई हो रहा है, तो उस केस में क्या होएगा, जो फैब्रिक हो, जो फाइबर्स होते हैं इसमें यहाँ पे क्या होगा, जो wool के फैब्रिक्स होते हैं वो इंटरलॉक कर जाते हैं। और यहाँ जैसे हमने wool के केस में पढ़ा था माइक्रोस्कोप में उसका स्ट्रक्चर कैसा दिखता है, स्केल्स दिखते हैं उस पे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं फेल्टिंग में, यहाँ पे आपको जनरली फेल्टिंग प्रोसेस यूज होता है हैट्स बनाने में, शू बनाने में, साउंड प्रूफिंग पर्पस में। तो इसमें क्या होएगा, जो wool के फैब्रिक्स है वो इंटरलॉक हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, जो फाइबर्स हैं वो एल्कलाई सॉल्यूशन में वीक हो जाते हैं, जिनकी वजह से जब वीक पड़ जाएंगे एल्कलाई सॉल्यूशन में, तो यहाँ पर जो स्केल्स हैं वो क्या हो जाएंगे, एक्सपेंड हो जाएंगे एजेस में। और यहाँ पर इंटरलॉक करके फाइबर्स, जनरली फेल्टिंग में क्या है, फाइबर्स इंटरलॉक हो जाता है जब भी हम उसमें एक्सेसिव स्ट्रेस देते हैं तो वहाँ पे फाइबर इंटरलॉक हो जाता है, और इंटरलॉकिंग के बाद उसको हम बोलते हैं फेल्टिंग, जिसमें आपके ये सभी तरह के आप फैब्रिक्स बना सकते हो। तो this is the process of felting. Now uses of wool. Wool कहाँ कहाँ यूज होता है, जैकेट बनाने में, कोट, सूट, ड्रेसेस, ये सब में आपने देखा ही होगा। जनरली आपका एपरल बनाने में, होम फर्निशिंग, इंडस्ट्रियल यूजेस के लिए और एक्सपोर्ट के लिए भी wool का यूज किया जाता है। So this is all about wool. Now silk का हम मैन्युफैक्चरिंग पढ़ते हैं कि silk हमें कहाँ से मिलता है। अच्छा, एक चीज है silk में, जो silk आप का जो silk नेचुरल fibre है उसको हम बोलते हैं queen of all textile fibre. Silk को बोलते हैं क्वीन, और किंग किसको बोला जाता है, यहाँ पे बोला जाता है cotton को। तो क्वीन कौन हो गया, silk, और किंग कौन हो गया, cotton. अब यहाँ पर जो silk है उसकी प्रॉपर्टी कैसी होती है, उसमें जो शाइन अपीयरेंस होता है वो कैसा होता है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता है। तो जो इसमें स्मूथ सरफेस होगा होगा silk में, वो कौन होगा, किसकी वजह से आता है, उसमें जो शाइनी अपीयरेंस होता है वो किसकी वजह से, क्योंकि यहाँ पे हम जनरली फिलामेंट फाइबर्स को यूज करते हैं। अब जो हम silk लेते हैं तो silk में जब हम silk को प्रोडक्शन करते हैं, silk उसको हम क्या बोलते हैं, सेरीकल्चर, मतलब the production of silk is known as sericulture. अब हम पढ़ते हैं silk बनता कैसे है। Silk कहाँ से बनता है, silk वॉर्म से बनता है। Silk वॉर्म किस पे फीड करते हैं, मलबरी लीव्स पे फीड करते हैं। पहले इनको रियर करते हैं, इनको पाला जाता है silk वॉर्म को, फिर मलबरी लीव्स पे ये प्रोड्यूस करते हैं। एग सबसे पहले आता है जिसमें चार स्टेज होती है, एग, एग से बनता है वॉर्म और लार्वा, देन लार्वा से बनता है प्यूपा, देन वहां पे पूरा मोथ बन जाता है। तो ये है आपका silk का प्रोडक्शन। अब silk को हम कैसे मैन्युफैक्चर करते हैं? सबसे पहले silk को मैन्युफैक्चर करने के लिए यहाँ पे सेरीकल्चर किया जाता है, मतलब इसमें silk वॉर्म की रियरिंग की जाती है, silk वॉर्म्स को पाला जाता है और यहाँ पे उनको ग्रो किया जाता है। नेक्स्ट प्रोसेस होती है सॉर्टिंग ऑफ कुकून्स। जब यहाँ कुकून्स बन जाते हैं, इन कुकून्स को क्या करते हैं, सॉर्ट कर लिया जाता है। जनरली जो यहाँ पर 10 किलो के कुकून है, अगर आप 10 किलो कुकून लोगे तो वहां से कितना silk मिलेगा आपको, 1 केजी silk मिलेगा 10 किलो कुकून से। जनरली क्या करा जाता है, कुकून को बॉइलिंग वाटर में डिप किया जाता है। बॉइलिंग वाटर में डिप करने के बाद जिसमें फाइबर्स निकल के आते हैं उनको अनवाउंड वहां से कर लिया जाता है, जिसको हम बोलते हैं रीलिंग प्रोसेस। तो इसमें क्या है, सेरीकल्चर। सेकंड हम क्या करते हैं, कोकून्स में से फाइबर्स को निकाल लेते हैं। रीलिंग में हम क्या करते हैं, जो हमने कोकून्स में से फाइबर्स निकाले उनको अनवाइंड कर लेते हैं और एक रील पर ऐसे लपेट लिया जाता है, जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं रीलिंग। इसमें कुकून को हॉट वाटर में रखा जाता है। इसमें क्या करना, जब हम सॉर्टिंग कर रहे थे तो यहाँ पे गर्म पानी में, बॉइलिंग वाटर में हमने क्या किया था, कुकून्स को रखा था, ताकि उसका जो, अ, उसको उसमें, अ, क्या होता है, जो गम्स होते हैं वो क्या हो जाता है, वाटर क्या करता है वो उसमें गम्स को सेपरेट कर देता है और इजीली वहां से जो फाइबर्स है वो हम कलेक्ट कर सकते हैं। फाइबर्स को कलेक्ट करते हैं और उसको एक रील पे वाउंड कर लिया जाता है, जैसे रील है उस पे इसको वाइंड कर लिया जाता है फाइबर्स को। नेक्स्ट प्रोसेस में थ्रोइंग करते हैं। अब इस थ्रोइंग प्रोसेस में क्या करते हैं, फाइबर्स को अगेन कॉम्ब किया जाता है, ट्विस्ट किया जाता है, ताकि उसमें जो फिलामेंट फाइबर्स है वो अच्छे जनरली रील अप हो जाए और फिर जो वहां से यार्न निकल के आता है उस यार्न को हम बोलते हैं थ्रोन यार्न। थ्रोइंग प्रोसेस के बाद डी गमिंग किया जाता है, मतलब जो गम था जब हमने एल उसमें ट्रीट किया था उसको पानी के अंदर, उसके गम्स भी चिपक के आ जाते हैं। देन उन गम्स को रिमूव किया जाता है with the help of soap and water. मतलब यहाँ पे हम एल्केलाई सॉल्यूशन के अंदर सोप, इसको जनरली ऑयल को या गम को रिमूव कर लिया जाता है। अब इसमें एक सेरिसिन है, सेरिसिन जो है वो एक silk का प्रोटीन होता है जो कि रिमूव नहीं होता। जो silk का प्रोटीन है वो रिमूव नहीं होगा, वो सरफेस पे रह जाता है, जिससे इसकी टेंडेंसी इंक्रीज हो जाती है silk की। और जब हम इसको आयरन करते हैं तो वहाँ पे वाटर स्पॉट दिख-, देखने को मिलता है। तो सेरि-, सेरिसिन जो है वो silk का प्रोटीन होता है, बट इस सेरिसिन को हम फर्दर वॉश भी कर देते हैं, लेकिन एक डिसएडवांटेज भी है। जब सेरिसिन को वॉश करते हैं तो वो क्या करता है, वेट रिड्यूस हो जाता है, फैब्रिक का रिड्यूस हो जाता है क्या, वेट। तो यहाँ पे क्या है, जो सेरिसिन होगा वो क्या इंक्रीज कर देगा, silk की टेंडेंसी को इंक्रीज कर देगा। जब हम फैब्रिक को आयरन करेंगे तो वहाँ पे वाटर स्पॉट वहाँ पे हो जाते हैं। तो ये है डीगमिंग, जिसमें हमने गम्स को रिमूव किया जाता है with the help of alkali solution. Now bleaching, bleaching में हम क्या यूज करते हैं, हाइड्रोजन परऑक्साइड। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, जो बेस्ट ब्लीचिंग एजेंट है वो कौन सा है, हाइड्रोजन परऑक्साइड, जिसमें फर्दर, अ, जो कलर्स हैं उनको इम्प्रूव किया जाता है। देन डाइंग और प्रिंटिंग, डाइंग में हम डाई के साथ यहाँ पे जनरली एसिड डाई यूज करते हैं। देन डाई, डाई, डाई करने के बाद silk पे प्रिंटिंग होती है, जनरली रोलर स्क्रीन और ब्लॉक प्रिंटिंग करी जाती है। उसके बाद क्या करा जाता है, यहाँ पे फिनिशिंग प्रोवाइड करी जाती है silk में। फिनिशिंग में लस्टरनेस, सॉफ्टनेस, ड्रेपेबिलिटी इनको इंक्रीज किया जाता है। इसमें ज़्यादा फिनिशिंग एजेंट्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो silk है वो ऑलरेडी क्या है, वो ऑलरेडी आपका चमकदार है, चमका हु-, चमकता है, इसलिए इसमें ज़्यादा फिनिशिंग अप्लाई करने की नीड नहीं है। नेक्स्ट हम इसमें वेइंग करते हैं। मैंने आपको पहले बताया। अब इस वेइंग में क्या होता है, जब हम silk को रिमूव कर, जब हम silk fibres को रिमूव करते हैं तो यहाँ पे सेरिसिन की वजह से वहाँ पे वेट उनका फैब्रिक का कम हो जाता है। तो इस फैब्रिक का वेट कम ना हो तो इसमें क्या होता है, जहाँ पे हमने गम को रिमूव किया था और सेरिसिन को रिमूव कर किया था तो वहाँ पे वेट जो है फैब्रिक का कम हो जाता है, जो कि मैंने आपको डिसएडवांटेजेस में बताया था। उस वेट को रिप्लेस, ताकि फैब्रिक का वेट लॉस ना हो, फिर फैब्रिक का वेट जो है वो पूरा मास में रहे, उसको रिमूव करने के लिए, मतलब इसको प्रिवेंट करने के लिए इसको क-, किससे ट्रीट किया जाता है, टिन, एल्यूमिनियम, मतलब मेटल्स से ट्रीट किया जाता है वाटर सॉल्यूशन में, ताकि यहाँ पर जो सिल-, जो silk है उसका वेट जो है वो कम ना हो। क्योंकि जब हम silk को बॉईल करते हैं गम को रिमूव करने के लिए और सेरिसिन को, तो सेरिसिन क्या करता है, सेरिसिन की टेंडेंसी होती है वो फैब्रिक के वेट को कम कर देता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए हम इसमें मेटल आयन, मेटल का यूज करते हैं इन द वाटर सोल्यूशन। अब यहाँ पर क्या है, जो वेट, जो वेटेड silk है वो ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता, क्योंकि सनलाइट और पर्सपिरेशन क्या करता है, फाइबर्स को वीक कर देता है। तो जो प्रॉपर्टी है वो silk की वो क्या है, सनलाइट और पर्सपिरेशन क्या रहता है उसमें लो रहता है। और हैवी वेइंग जब हम करते हैं तो वहां से silk क्रैक हो जाता है। तो ये प्रॉपर्टी, ये प्रोसेस था आपका यहाँ पर, अ, वेइंग का, जो कि एंड में किया जाता है। अब यहाँ पे कुछ silk की प्रॉपर्टीज है, स्ट्रॉन्ग है उसकी स्ट्रेंथ क्योंकि नेचुरल फाइबर्स है, रि-, रिंकल्स रेजिस्ट है, मतलब आप जब उसको स्ट्रेच करोगे उसमें रिंकल अपने जब स्ट्रेच करने के बाद जब अपनी ओरिजिनल पोजीशन में वापस आएगा तो वहां पे रिंकलिंग नहीं होगी, रिंकल्स नहीं पड़ेंगे। हाईली इलास्टिक है, अच्छे से स्ट्रेच हो जाता है।
wool में श्रिंकेज होते, wool में जो श्रिंकेज नहीं होती, लेकिन यहाँ पर जैसे हमने wool का पढ़ा था उसमें हाई एक्सपोज, अगर हम मॉइस्चर में एक्सपोज करते हैं wool को तो उसमें श्रिंकेज हो जाती है। ऐसी silk के केस में होती है, अगर मॉइस्चर ज़्यादा दिया तो श्रिंकेज हो सकती है। नॉन कंडक्टर ऑफ हीट है क्योंकि ये प्रोटीन fibre है। कौन सा प्रोटीन है silk में? सेरिसिन प्रोटीन। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कि which type of protein is present in the silk, तो कौन सा आएगा? सेरिसिन प्रोटीन। हाई टेनेसिटी होते हैं, मतलब इसकी हाई स्ट्रेंथ होती है, एक्सीलेंट ड्रेपेबिलिटी, अच्छे से इसको टाई अप कर सकते हैं और यहाँ पे फंगस अटैक नहीं होता। श्रिंकेज में क्या है, मिनिमम श्रिंकेज होती है, लेकिन उसको फिर हीट या फिर आयरन करने से वो श्रिंकेज कंट्रोल हो सकती है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज है silk की। नाउ यहाँ पर यूज क्या है silk के, आप सबने देखा होगा अप्रैल में गारमेंट्स बनाने में। अब यहाँ पर silk की जो अपीयरेंस ज़्यादा है और इसलिए इसकी कॉस्ट भी यहाँ पर मेनली क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे इसका एक्सट्रीमली वर्सेटाइल है, एब्जॉर्बेंसी प्रॉपर्टी अच्छी है, इसलिए इसको हम वार्म वेदर में भी पहन सकते हैं। लो कंडक्टिविटी है, ऑल्सो हम इसको कोल्ड वेदर में भी यूज कर सकते हैं। तो ये सारी है silk के use. Now there are some questions. So यहाँ पे डाइंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस मैंने ऐड करे हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, dye suitable for wool and silk. Wool और silk के लिए कौन सी डाई सुटेबल होती है? तो यहाँ पर जो डाई सुटेबल होती है वो होती है एसिड डाई, क्योंकि एसिड डाई यहाँ पे क्या होती है, इन डायरेक्ट यहाँ पे एसिड डाई सोल्यूबल होता है, जिसको हम डायरेक्टली कपड़े पे अप्लाई करते हैं डाइंग के लिए। तो एसिड जो डाइज होती है वो सॉल्यूबल होती है, तो इस, इसको हम डायरेक्टली अप्लाई करते हैं। तो wool और silk के लिए जो यूज होती है वो होती है acid dye. Next question is mordant क्या होता है? बाइंडिंग के लिए जो एजेंट हेल्प करता है डाइंग में, that is mordant. Vat dye के बारे में जब हमने डिस्कस किया तो यहाँ पे हम कौन कौन से प्रोसेस करते थे। सबसे पहले वेटिंग करते हैं, जिसमें हम रिडक्शन करते हैं to the leuco compounds, transparent बनाते हैं। देन इसमें क्या करी जाती है, डाइंग करी जाती है। और फर्दर वेटिंग में क्या था, वेट जो डाइज होती है वो इनसॉल्यूबल होती है, इसलिए इन वेट डाइज को सॉल्यूबल बनाया जाता है in the process of wetting. Next उसके बाद डाइंग होती है जिसमें डाई किया जाता है। फिर इसमें क्या करा जाता है, ऑक्सीडेशन करी जाती है, मतलब फर्दर इसको दोबारा से सॉल्यूबल बनाया जाता है ताकि जो इसकी स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाए, इम्प्रूव हो जाए। देन यहाँ पे क्या होता है, सोपिंग करते हैं। तो ये सारी प्रोसेस इंक्लूड होती है किसमें, जब हम वाट डाइज बनाते हैं। तो यहाँ पे जो डाई सुटेबल होती है वो होती है एसिड, बेसिक भी सॉल्यूबल होती है, लेकिन जो यहाँ पे आ, ये होती है एसिड डाई वो क्या, उसमें कैसे कैसा होता है, उसमें एनाइंस प्रेजेंट रहते हैं, मतलब it is anionic in nature.
So this is question number one. Second question is which dye is cationic in nature? Cation किसमें प्रेजेंट रहते हैं? बेसिक डाइज में कैटायन प्रेजेंट रहते हैं, एसिड डाइज में एनाइंस प्रेजेंट रहते हैं। Now third question is which which, uh, following chemical used in textile industry are hazardous? ऐसे कौन से केमिकल्स हैं जो कि इन्वायरमेंट को हार्म कर सकते हैं, हैजार्डियस होते हैं? तो एंजाइम तो हैजार्डियस नहीं होते, क्योंकि एंजाइम्स तो क्या करते हैं, जब हम बायो पॉलिशिंग करते हैं एंजाइम्स को ऐड किया जाता है एज अ फिनिशिंग एजेंट ताकि कपड़े का स्ट्रेंथ, उसकी क्वालिटी मेंटेन रहे। तो यहाँ पे कौन से केमिकल्स है? हाइड्रोजन परऑक्साइड भी नहीं होते, क्योंकि हाइड्रोजन परऑक्साइड एक अच्छे ब्लीचिंग एजेंट होते हैं जो कि कपड़े के कलर को और फाइन बनाते हैं। तो यहाँ पे कौन से केमिकल हो गए? एक हो गया एजो कंपाउंड और एक हो गया क्लोरीन कंपाउंड। तो option number A and C both are the hazardous chemicals, क्योंकि एजो डाई, जब हमने एजो डाई के बारे में पढ़ा था तो यहाँ पे हम क्या प्रोसेस करते हैं, नेफ्थलेशन करते हैं। नेफ्थलेशन के बाद डाइएजोटाइजेशन करते हैं। तो यहाँ पे जब हम दो प्रोसेस कर रहे थे, डाइएजोटाइजेशन और नेफ्थलेशन, तो यहाँ पे ये जो डाई होती है वो होती है इनग्रेन डाई। तो इनग्रेन डाई में क्या प्रेजेंट रहते हैं? अमीन्स प्रेजेंट रहते हैं। वो क्या होता है, जो एजो कंपाउंड्स होते हैं जनरली ये कैसे होते हैं, कार्सिनोजेनिक होते हैं, जो कि आपके इन्वायरमेंट को हार्म करते हैं। ये कार्सिनोजेनिक कंपाउंड्स रिलीज करते हैं, इसलिए ये हैजार्डियस होते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट केमिकल है वो एजो कंपाउंड्स है, नेक्स्ट जो है वो क्लोरीन कंपाउंड्स है, ये भी क्या होते हैं, कार्सिनोजेनिक होते हैं। तो ऐसे दो केमिकल्स हैं एजो और क्लोरीन के कंपाउंड्स जो कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में हैजार्डियस होते हैं। Next question is arrange the sequence of printing with azoic dye. जब एजो डाई के बारे में बात करते हैं तो एजो डाई में सबसे पहले कौन सी प्रोसेस होती है? यहाँ पर सबसे पहले प्रोसेस होती है नेफ्थोलेशन की। जब हम मैंने आपको एजो डाई के बारे में पढ़ाया था तब हमने वहाँ डिस्कस किया था, सबसे पहले नेफ्थोलेशन प्रोसेस होती है, फिर यहाँ पे डाई एजोटाइजेशन होती है, देन यहाँ पे कपलिंग प्रोसेस होती है और उसके बाद नेफ्थलोल को क्लियर किया जाता है। तो ये स्टेप आएगा इसका जब हम एजो डाई से प्रिंटिंग करते हैं। तो फर्स्ट प्रोसेस है नेफ्थोलेशन। इसमें क्या करते हैं, नेफ्थोल्स का यूज करते हैं। नेफ्थोल्स को किसके साथ ट्रीट किया जाता है, एल्केलाई सॉल्यूशन के साथ ट्रीट किया जाता है। नेक्स्ट डाई एजोटाइजेशन में क्या करते हैं हम, जो इसमें अमीनो ग्रुप होता है, जो इसमें अमीनो ग्रुप होता है मतलब एन एच टू ग्रुप होता है, उसको हम रिएक्ट करवाते हैं सोडियम नाइट्रेट के साथ। सोडियम नाइट्रेट के साथ किसके साथ ट्रीट कराते हैं, in the presence of excess H C L, hydrochloric acid के साथ हम इसको रिएक्ट करवाते हैं और यहाँ पे क्या मिलता है, डाइअजोनियम सॉल्यूशन मिलता है। तो जो डाइजोनियम सॉल्यूशन मिलता है इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं डाइएजोटाइजेशन। मतलब सबसे पहले जब हम एजो डाई बना रहे हैं तो सबसे पहले नेफ्थोलेशन होता है, नेफ्थोल्स में, अ, नेफ्थोल्स के साथ रिएक्ट करा जाता है एल्कलाई सॉल्यूशन को, उनकी क्लीन करने, उनको क्लीन अप करने के लिए। देन डायजोटाइजेशन में यहाँ पे जो अमीनो ग्रुप होता है नेफ्थोल्स में उसको ट्रीट किया जाता है सोडियम नाइट्रेट के साथ in the presence of excess HCl, ताकि डाइएजोनियम सॉल्यूशन जो है वो मिले। उसके बाद यहाँ पे कपलिंग किया जाता है, मतलब जो डाई है उसको फैब्रिक, डाई और फैब्रिक के बीच में यहाँ पे बॉन्डिंग होती है। तो डाई और फैब्रिक, जो डाई है वो फैब्रिक के साथ बॉन्ड बना लेता है in the process of coupling. Last में फिर नेफ्थोल जो उस, उसको हम बिल्कुल क्लियर करते हैं, इम्प्योरिटीज को सबको यहाँ पे रिमूव करते हैं। So this is the process of azo dye. Now next question is component of dye. जब मैंने आपको डाई के बारे में पढ़ाया था तो यहाँ पे हमने दो कंपोनेंट के बारे में डिस्कस किया था, एक ऑक्सोक्रोम और एक क्रोमोफोर। तो यहाँ पे पिगमेंट और इंक नहीं आएगा, तो दो, दो कौन से कंपोनेंट होंगे, ए एंड बी। जो क्रोमोफोर है वो क्या देता है, कलर प्रोड्यूस करता है, और ऑक्सोक्रोम क्या देता है, ब्रिलियंस, मतलब चमक जो है कपड़े की वो किसकी वजह से आती है, ऑक्सोक्रोम की वजह से, वेयर एज क्रोमोफोर में कलर प्रोड्यूस होता है। तो डाई के दो कंपोनेंट है, auxochrome and chromophore. Now six question is mildew is liable to attack these fibre. जो फंगस है वो जनरली किसको अटैक करता है, तो फंगस किसको अटैक करेगा, अभी हमने डिस्कस किया cellulose fibre को जनरली फंगस अटैक करता है, और जहाँ पे ज़्यादा मॉइस्चर रहता है वहाँ पे भी फंगस अटैक होता है। तो this is all about the manufacturing of silk, wool, और यहाँ पर कुछ डाई के क्वेश्चंस मैंने ऐड किए थे। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको जनरली नेट के एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। ये आपके पीवाईक्यूज भी हैं और बाकी मैं आपके लिए पीवाईक्यूज लेकर आने वाली हूँ आने वाले कुछ सेशन में। तो ये है आपका manufacturing of wool and silk, जिसमें नेचुरल fibre की मैन्युफैक्चरिंग किस तरह से करी जाती है उसके बारे में हमने डिस्कस किया। So thank you so much, bye and take care.